दर्शक मित्रो मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि एक होता है में डोर जो घर का मुख्यद्वार कहते हैं और एक होता है में गेट जो कमपॉंड वाल में लगता है जहां से आप गाड़ी लेकर के अंदर आते हो और गाड़ी पार्क करते हो मुख्यद्वार के जितने भी नियम है पद के जो नियम है वो सारे के सारे मुख्यद्वार के और मेन गेट के एक ही होते हैं लागू पढ़ते हैं सेम लागू पढ़ेंगे उसके जो वास्तुक शास्त्र के नियम है वो आपको सेम लागू पढ़ेंगे अगर गेट जो है वो कोनों के लिए rules same है दर्शक मित्रों अब सवाल आता है कि मुख्यद्वार कैसा होना चाहिए शास्त्र ने बहुत सरलता से यह कहा है कि मुख्यद्वार smooth and thick होना चाहिए मुख्यद्वार मोटा और सरल और सपाट होना चाहिए जैसे आपके flush doors होते हैं आप होटलों में अगर जाते हैं तो आपने देखा होगा कि होटल के अंदर एक flush door लगा होता है जो मोटाई है मुख्यद्वार की वो security का बहुत बड़ा कारक है कि जो मुख्यद्वार अगर मोटा होगा तो आपका जीवन उतना सुरक्षित होगा मोटाई का संकेत है अधिक सुरक्षा अगर पतला द्वार होगा तो आपकी सुरक्षा जो है वो कम हो जाएगी इसलिए मुख्यद्वार मोटा होना चाहिए दूसरी बात ये है कि मुख्यदवार स्मूध होना चाहिए खरबचडा नहीं होना चाहिए स्मूध से ये मतलब है कि आपका जीवन सरल है लेकिन अगर उसके अंदर आप बहुत सारी डिजाइन्स देते हैं और उसके उपर थोड़ा सा एंबॉसिंग करते हैं थोड़ा सा आप उसके एंबॉस किया थोड़ा खड़ा किया थोड़ा एंबॉस किया थोड़ा रफ कर दिया है तो आपका जीवन रफ हो जाएगा इसलिए मुख्यदवार स्मूध एंद थिक बस आप इतना ही समझ लीजिए ऐसा होना चाहिए दर्शकों सिविल एंजिनियरिंग की भाषा में बात करूँ तो लिंटल लेवल जब आता है तब खिड़की के लिंटल लेवल तक जब मैशनरी वर्क आ जाता है जब इड की चुनवाई लिंटल लेवल तक आ जाती है मतलब समझ लीजिए कि पौने साथ फूट या साथ फूट तक आ जाती है तब जो आर्शी सी का काम करते हैं जो लिंटल बांदते हैं वो लोग क्या करते हैं कि एक लेवल निकालते हैं अभी ऐसा होता है एक लेवल के निकाल करके खिडकी और मुख्य द्वार दोनों का लेवल बांद करके वहाँ एक पटली डोरी सुथारी डोरी जो आती है वो सुथारी डोरी जिसका एक ऐसा हम जैसा पतंग उडाने के समय एक पिंडा बनाते हैं एसा एक पिंड़ा होता है, उस डोरी से लवल को बांध देते हैं, और फिर वह वहाँ पर लकड़ी के जो फटे होते हैं, वह बांध करके उसमें वो लोग लिंटल या बीम कास्टिंग करते हैं, दो या चार सलिया उसमें डाल करके, रिंग में बांध करके वहाँ डालते हैं फिर उसको सूखने देते हैं तीन दिन फिर लिंटल के उपर फिर मैशनरी वर्क शुरू करते हैं और फिर स्लैब भरा जाता है। स्पीड में काम करने की चेश्टा में मुख्यदवार और खिड़कियां जो हैं उसकी जो हाइट है वो एक ही पकड़ी जाती है। लेकिन जब मकान बन जाता है और प्लास्टर होने से पहले जब वुड़ वर्क आता है जब आपकी बारसाक लगती है तब वुड़न फ्रेम जब दरवाजे और खिड़की की लगती है तब ये तैह होता है कि खिड़कियों की जो बारसाक है खिड़कियों की जो वुड़न फ बड़ी होती है, होता ये है कि आपका ये मकान है और ये उसकी खिड़की है और ये उसका द्वार है और ये फिर एक और खिड़की है, तो लिंटल लेवल जो नापा गया, वो एक ही लेवल में नापा गया है, लेकिन इसकी जो खिड़की है, खिड़की की जो लकड़ी है वो तो क्या हो जाता है कि मुक्य द्वार जो है खिड्की से आधा इंच एक इंच छोटा हो जाता है और यहाँ पर आपने एक वास्टुदोस्त डाल दिया मुक्य द्वार हमेशा सबसे उचा होना चाहिए खिडकी से उचा तो होना ही चाहिए लेकिन मुख्यद्वार हर दर्वाजे से हर कमरे के दर्वाजे से भी उचा होना चाहिए आपके अंदर के जो कमरे के दर्वाजे हैं टॉयलेट बात्रूम के जो दर्वाजे हैं अगर वो खिड़की की लेवल पर होंगे तो चलेगा लेकिन मुख्य द्वार जो है वो सबसे उचा होना चाहिए पुराने जमाने में इस दर्वाजे के ऊपर एक वेंटी लेटर लगता था और वस वेंटी लेटर को हम लूवर कहते हैं सिविल एंजिनियरिंग की भाषा में और इस लूवर को इस वेंटी लेटर को वास्तु शास्त्र में महादेव जी की तीसरी आँख कहा गया है दर्शक मित्रो अगर आप 9 फुट का या 10 फुट का या 11 फुट का मुख्यद्वार नहीं रख सकते हैं आज की तारीक में तो कोई बात नहीं लेकिन कब से कम अगर आप मुख्यद्वार अपने मकान का बनाएं तो कम से कम खिड़की से उचा तो वो होना ही चाहिए चाहे फिर नाखुन जितना उचा हो लेकिन वो उचा होना चाहिए मुख्यदवार का ये नियम है कि मुख्यदवार खिड़की से या किसी अन्य दर्वाजे से उचा होना चाहिए क्योंकि सारी जो उड़ जाए हैं सारी जो प्रगती के कारक हैं वो सारे इस दुआर से आ रहे हैं, उसको संकोचित मत कीजे दर्शक में तरो, उसमें संकोच मतला ही है, विशाल दुआर होना चाहिए, उससे आपकी जो शुबा है समाज में वो बढ़ेगी, दर्वाजे की विशालता से पता चलता है कि आदमी कितना धन्वान है, या कितने अच्छे विचारों वाला है, या समाज में उसका क्या नाम है, राजे महराजाओं के महलों में अगर आप देखोगे, तो दर्वाजे 20-25-25 फुट उचे हुआ करते हैं, मुख्यद्वार का कोना कभी ऐसे न काटें, ये ऐसे कोने नहीं कटने चाहिए, मुख्यद्वार मे कभी आर्च न दें, खिड़कियों में आर्च न दें, अंदर के दर्वाजों में आर्च न दें, किचन और ड्रॉइंग रोम के बीच में आर्च न दें, आर्च आर्च में तो पूरा रोमन एंपायर खतम हो गया, पूरा जो रोमन एंपायर था, उसकी जो आर्किटेक्च मुख्यद्वार का कोना काटते हैं तो यह वास्तुदोश है वास्तुदोश राइट एंगल ही होना चाहिए मुख्यद्वार राइट एंगल ही होना चाहिए और हर दर्वाजा राइट एंगल होना चाहिए आप मेरे घर पर आते हैं दर्वाजा डोर बेल वजाते हैं मेरा द दर्वाजा बाहर को खोल रहा हूं और फिर आप से कहता हूं आओ ऐसे किसी की आवभगत की जाती है किसी की आवभगत ऐसे की जाती है पुराने जमाने में आवभगत ऐसे होती थी कि दर्वाजा अंदर को खुलता था और महमान से कहते थे हे अतिती पधारिये जरूर पधार महमान वह होता है जो तैस समय पर आता है जो ऑन इंविटेशन आता है कि कल रात को आठ वजे आप मेरे घर रोटी खाने आना इसको बोलते हैं महमान अतिती वह होता है जिसके आने की कोई तिति नहीं है वह अचानक आ जाता है तो आप ऐसा बुलाते हो सुबह सुबह आपके घर के द्वार के बहार छे बजे आपको पता ही नहीं है कि महादेव जी खड़े हैं विश्णु बगवान खड़े हैं आशिरवाद देने के लिए आए हैं आपके घर में फेरी करने के लिए आए आप नहीं देख सकते हैं अग सारी खिड़कियां बाहर खुलेंगी, ये शास्त्र का नियम है, All Doors Must Open Inside, All Windows Must Open Outside, Basic, बहुत सरल बाशा में समझा दिया, कभी भी आपका मुख्यदवार बाहर नहीं खुलना चाहिए, दुकानों में, शॉपिंग कॉंप्लेक्स में, कांच के दर्वाजे होते हैं, और कांच के दर्वाजे पर डिस्पले होती है, वो प्लास्टिक के कुछ हुक्स लगाते हैं, फिर उसमें डिस्पले करते हैं, फ्रॉक लगाते हैं, कुछ भी चीज़े लगाते हैं, और उस दर्वाजे को बाहर की तरफ खुला जाता है, ताकि display दूर से ही कोई passage में से कोई घराक गुम रहा है तो दूर से उसको वह दरवादा खुला हुआ है उसके डिस्पले है वह दिखाई दे और वह दुकान में अंदर आएगा अच्छे वास्तु से डुकान में घराक आता है डिस्पले करने से दुकान नहीं दुकान में घर खाक को आप पीछे धका मारते हैं दर्वादा बाहर खोल करके, दर्वादा तो अंदर ही खुलना चाहिए, चाहे मकान का हो, चाहे कार खाने का हो, चाहे कोई भी हो, हाँ मैं ये समझ सकता हूँ कि मुख्यदवार की यहां पर बात हो रही है, इसलिए अगर आपके मन में कोई भेहम है कि अरे मेरा मुख्यदवार तो अंदर खुल रहा है, लेकिन मेरे दर्वादे के बार एग्रिल लगी हुई है, वो तो बाहर खुलती है, वो तो हम भी समझते हैं कि ग्रिल तो बाहर ही खुलेगी, क्योंकि अगर security का मामला है और आपने अपने ग्रिल दिये, लेकि लेकिन मैं आपको ये भी कह दूँ कि आपका मुख्य द्वार सबसे चौड़ा भी होगा, क्योंकि मुख्य द्वार आवक का द्वार है, और आपकी रसोही में पिछवाड़े वाश यार्ड में खुलने वाला जो द्वार है, वो धाई फुट का होगा, में डोर आपका तीन फूट, चाड़े तीन फूट, चार फूट, पांच फूट जो लेना है, आवक से जावक कम होनी चाहिए, मुख्य द्वार से आवक होती है, रसोही के पिछवाड़े के द्वार से जावक होती है, इसका मतलब अगर आपका में डोर तीन फूट का है, और अगर आपके घर में तीन दर्वाजे हैं या चार दर्वाजे हैं जो मार्जिन में खुलते हैं तो एक मुख्यद्वार है एक रसोई में से बाहर जाता है एक मैंने बेडरूम से भी दे दिया है एक हमने ड्रॉइंग रूम से भी दे दिया है तो मुख्यदवार सिर्फ एक है बाकी के सब दर्वाजे जावक के है फिर ये नहीं कहना कि हमारे घर में बरकत नहीं है आपने आवक का एक ही दर्वाजा रखा है और जावक के तीन दर्वाजे खोल दी है और फिर आप ये कंप्लेंड कर रहे हैं कि मेरे घर में बरकत नहीं ह आपने इतने सारे पचर कर दिये हैं जावक के लिए पैसा यह आ से भी जा रहा है सिर्फ एक जगे से तो आपके बरकत नहीं हाई यूमन बाडी है जो है क्या को आवक कोस्तुम बनाई हुई है इसलिए कहते मानवशरीर है इसको मानवशरीर की एस से देखिए, मकान जो है वह मानव शरीर है कि कान में से हवा निकलती है या नाक है वह सारी विणडोज है, वेंटिलेटर से और वह होना ही चाहिए, आपका मकान सांस लेता ही है आपकी जो skin है वो भी breathe करती है यह आपको चाहिद पता होगा यह नहीं पता होगा ऐसा नहीं कि सिर्फ आप नाक से यह मुझ से ही स्वास लेते हैं आपकी skin जो है वो breathe करती है उसका भी 20% हिस्सा होता है मैं समझता हूँ जब तक उतना वो breathing करती है वो भी oxygen लेकर के आपके शर पुराने जमाने में 12 foot के मकान होते थे और यह होता था कि यह आपकी प्लिंथ है यह फर्स कर लीजे यह आपका plot है यह आपके मकान की प्लिंथ है तीन foot की और यह आपका 10 foot का मकान है यह 12 foot का मकान है अब क्या होता था कि खिड़की आपकी यहां से एक foot से ही चालू हो जाती दी मुख्यद्वार आपका यह हो जाता था और मुख्यद्वार चाहे यहां तक और यहां पर एक वेंटिलेटर हुआ करता था खिड़की से ऊपर लेकिन खिड़की जो है चूकी तब वेस्टन स्टाइल का सोफा नहीं थे इसलिए फर्ष पे ही बैठा जाता था फर्ष पे एक गिलम डाल दिया जाता था एक चटाई डाल दी जाती थी जिस पर ड्राइंग रूम में लोग बैठते थे फरनीचर बनीचर नहीं होता था तो चूकी हम जमीन पर बैठते थे इसलिए बिनडो की हाइड भी नीचे होती थी और जो oxygen है जिसके अंदर भेज है जिसके अंदर water content है वो हैवी है Howie होने से वो नीचे नीचे रहती है और नीचे नीचे से घर भी है और इसलिए उपर चली जाती है ठीक है तो उपर जब चली जाती है तो वह बाहर कैसे निकलेगी तो यह वेंटीलेटर में से बाहर निकल जाएगी बारा फुट की हाइट होती थी वेंटीलेटर होते थे खिड की नीचे होती थी गरम ठंडी हवा फ्रेश एर आ रही है ह और यह venture effect यह principle है natural air and ventilation का natural ventilation का यह rule है हम गाओं के किसी मकान में जाकर के बैठ से हैं लकडी का मकान है बहुत अच्छा मकान है बहुत ठंडक है पंखानी फिर भी ठंग रही है अरे वो पंखानी है लकडी का मकान है इसलिए ठंडक नहीं है उसमें venture effect का नियम है cross ventilation का नियम लग अब 10 foot की हमारी ceiling है 4 y 4 की हमारी खीड की है इसी में से हवा आरी इसी में जा रही है वेंटीलेटर है नहीं अब जब हम गर्मियों में पंखा चलाते हैं तो 20 seconds तक वही गरम हमारे वापस आती है और वही जो carbon dioxide हमने बाहर निकालके फेकी है वह वापिस हम ब्रीद करते हैं औ और हम कहते हैं कि हमारा आयुषय सितर और नबे साल का हो गया तो सितर साल नहीं होगा तो क्या होगा क्योंकि हम carbon dioxide वापस ले लेते हैं अंदर हम कहते हम रोगिश रहते हैं थोड़ा चलते हैं बाजार तक मार्केट तक जाते हैं चलते हैं तो पाउँ दर्द करते हैं अरे वही हमने पूरे पूरे प्रमान में कभी oxygen लिया ही नहीं, हमारे रूम की जो व्यवस्ता है, हमारे घरों की जो व्यवस्ता है, उसमें fresh air आती ही नहीं है, वही हवा है जो घुमती रहती है, जो हमने शरीर से निकाल के बाहर फेक दिये, यूज करके एक बार, इसलिए हम रोग में आठ, इतनी सी हाइट होती है बंबई के फ्लैट्स में, क्योंकि बीम बॉटम से आपको सीलिंग करनी पड़ेगी, अब बीम बॉटम से अगर आप सीलिंग करते हैं, तो आपकी हाइट वैसे ही कम हो गई, तो जो वाल्यूम था, जो विशालता थी मकानों की, भूवनों मारे